मंच बे उपस्तित दिल्ले के मुक्य मंत्री अर्विन जी केद्रिवाल पस्चिम मंगाल के मुक्य मंत्री मम्ता दिदी महराश्ट्रव के पुरुव मुक्य मंत्री और देश के पुरुव कुरुव कुरुव कुरुशी मंत्री अधर्निय शेरत पावार जी अधर्निय शेरत आदव जी आदरने फारुक अब्दुला जी मंच में उपस्तित सभी नेतागन और उपस्तित भायों और भायनों इस विश्याल रैली में अर्विन जी ने जो धरना शुरू किया है उसको समर्तन देने के लिए और किसानों के तरब हम भी आपके साथ आए ये संदेशा देने के लिए मैं आपके सामने खड़ा हूँ भायो इस मोदी राज में हम भी बहए गये थे 2014 में हमें आइसा लगा कि ये लोग हमें अच्छे दिन दिखाये दिखलाएंगे ये किसानों को किसानों के लिए कुछ करेंगे इन्होंने किसानों को डेर गुना दाम देने का वादा क लेकिन आमदनी दुगनी नहीं हुई किसानों का करजा दुगना हो गया यही हालत है बुधी राज में आज गाई सुरक्षित है और हमारे भहेने आमारे मैला सुरक्षित है यह अवस्ता है इनके राज में भगवान सुखी है लेकिन आम आदमी दली पिछडा और किसान पहले बार इन्होंने किसानों के विरोध में जो 2013 में भूमी अधिगरन का कानून हुआ था उसका उसमें संशोधन करने की कोशिश की थे उसी वक्त हमने उनको कड़ा विरोध किया था पुरे देश के किसान इनके खिलाप है पुरे देश का आम अदमी इनके खिलाप है पुरे देश का दलित पिचला इनके खिलाप है इसलिए आज ये नेता है आज ये ताना सहा बन गया है लेकिन इस देश की जनता इनको सड़क पहलाएगी और यही निर्दार करके हम वापस जैएगे धन्यवाद जैन जैराग